तो बच्चों आज हम बात करेंगे Distinguishable और Indistinguishable पार्टिकल्स की बात करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है ये statistical thermodynamics में कि कौन से पार्टिकल डिस्टिंग्विश होते हैं, कौन से पार्टिकल इनडिस्टिंग्विश होते हैं। तो ये जो टर्म है ये असल में एक्सप्लेन की जाती है हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से। तो one by one in terms का मतलब समझने की कोशिश करते हैं कि इनका मीनिंग क्या है। जैसे हम बात करें कि पार्टिकल क्या होते हैं, तो बच्चों पार्टिकल का मीनिंग तो सिंपल पार्टिकल्स है जिससे सारी चीज़ें इस वर्ल्ड की मिलके बनी हुई हैं। जैसे कि मेरे हाथ में ये पेन है, तो पेन ये जो है पार्टिकल से मिलके बना है। चाक है, चाक पार्टिकल से मिलके बना है। तो पार्टिकल के बारे में केवल हम इतना बोल सकते हैं, पार्टिकल एक तरह से दो पार्ट्स में डिवाइड किए जा सकते हैं कि एक तो बहुत छोटे पार्टिकल्स और एक बड़े पार्टिकल्स। तो वहाँ पर दोनों पार्टिकल्स पे अलग-अलग फिजिक्स लगने लगती है। छोटे पार्टिकल्स पे जो है क्वांटम पार्टिकल कहने लगते हैं, बहुत छोटे हैं तो वहाँ पे क्वांटम फिजिक्स लगने लगती है, जबकि जो बड़े पार्टिकल्स हैं उन्हें क्लासिकल पार्टिकल बोल देते हैं। तो पार्टिकल को हम दो तरह कह सकते हैं, क्वांटम और क्लासिकल। क्वांटम भी है, वो छोटे पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल ही, उनमें कंफ्यूज होने की जरूरत है नहीं। दूसरा टर्म आती है कि आइडेंटिकल Distinguishable, आइडेंटिकल Indistinguishable. मतलब आइडेंटिकल का मतलब होता है बिल्कुल सेम, जिनके कैसी इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी, इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी जैसे मास हो गया, चार्ज हो गया, स्पिन हो गया, पर या फिर कहीं उनका कलर हो गया, अगर सब कुछ हो एकदम सिमिलर है तो पार्टिकल क्या कहलाएंगे, आइडेंटिकल। जैसे कि यहाँ पर रामू और श्यामू, ये दोनों क्या है, जुड़वा भाई हैं, तो ये एकदम से क्या होंगे, अगर जुड़वा है, ट्विंस हैं तो एकदम से सेम होंगे। साइज इनकी जो है हाइट और जो जैसे ट्विंस होते हैं तो उन एकदम आइडेंटिकल होंगे। तो इनको डिस्टिंग्विश करना कई बार डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि आइडेंटिकल है, देखने में एक से है तो कंफ्यूजन होता है कि ये Distinguishable है, रामू, ये रामू रामू है या फिर श्यामू श्यामू है। इनको डिस्टिंग्विश करना नए व्यक्ति के लिए जो है काफ़ी डिफिकल्ट होता है ट्विंस को कि कौन सा कौन सा है। ऐसे यहाँ पर हम आइडेंटिकल में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि आइडेंटिकल डिस्टिंग्विश कैसे हो कि रामू रामू है, श्यामू श्यामू है, ठीक है। तो आइडेंटिकल जैसे कि मान लिया मेरे पास ये पार्टिकल है, ये दो पार्टिकल्स हैं, तो ये बिल्कुल सेम है, सेम साइज है और सेम तरह से सेम मास है, सेम कलर के हैं, तो इन्हें कहेंगे कि हम आइडेंटिकल है। लेकिन अगर दूसरे दो ये पार्टिकल्स की बात कर लूँ मैं तो इनका कलर क्या हो गया, डिफरेंट है, तो डिफरेंट कलर होने से ये क्लियर हो जाता है कि ये दोनों क्या है, आइडेंटिकल नहीं है। आइडेंटिकल का मीनिंग है एकदम सेम, जैसे कि रामू और श्यामू अगर वो ट्विंस हैं तो वो एकदम क्या हो जाते हैं, आइडेंटिकल हो जाते हैं। फिर बात आती है Distinguishable किसे कहेंगे, Indistinguishable किसे कहेंगे। तो यहाँ पर जब रामू और श्यामू ये दोनों जो है क्वांटम पार्टिकल्स बन जाए, बहुत छोटे पार्टिकल बन जाए, तो इनको डिस्टिंग्विश करना मुश्किल हो जाता है।
अगर रामू श्यामू दोनों क्लासिकल हैं, क्लासिकल पार्टिकल हैं ये, तो ये डिस्टिंग्विश किए जा सकते हैं। ठीक है, दोनों को वन बाई वन हम लिखते हैं यहाँ पर और देखते हैं किस तरह से। तो यहाँ दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, इधर लिख देता हूँ Distinguishable पार्टिकल, इधर मैं लिख देता हूँ Distinguishable और इधर लिख दिया मैंने Indistinguishable. Indistinguishable और Distinguishable पार्टिकल्स। तो डिस्टिंग्विश रामू और श्यामू जो, जो ट्विंस हैं, जो एकदम क्या है, पहले तो आइडेंटिकल्स हैं हम कि ये रामू रामू है और श्यामू श्यामू है, इनको डिस्टिंग्विश कब कर पाएँगे? अगर ये क्या है, क्लासिकल है। फिर क्या है, ये क्लासिकल पार्टिकल्स हैं। लेकिन अगर ये बहुत छोटे हैं, क्वांटम पार्टिकल्स हैं, तो इनमें फिर कंफ्यूजन रहेगा कि ये रामू है कि ये श्यामू है, है ना, रामू रामू है या फिर ये क्या है, श्यामू है, क्योंकि देखने में तो आइडेंटिकल है। तो इनको अगर क्वांटम पार्टिकल्स हैं, इतने बहुत छोटे पार्टिकल्स हैं, तो ये कैसे रहते हैं, Indistinguishable रहते हैं। रीजन क्या है इसके पीछे कि Indistinguishable क्यों हो गए रामू श्यामू जब ये सपोज क्या है क्वांटम पार्टिकल्स हैं, तो क्योंकि इनके ऊपर लगने लगते हैं रामू श्यामू के ऊपर, वहां पर क्या लगने लगता है, Heisenberg uncertainty principle. Quantum particle होते ही जब इतने रामू श्यामू छोटे हो जाते हैं तो इन पर लगता है Heisenberg uncertainty principle, Heisenberg uncertainty principle. लेकिन रामू श्यामू अगर क्लासिकल पार्टिकल्स हैं, इस कैटेगरी में आते हैं, तो यहाँ पर हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल नहीं लगता क्योंकि इनका मास काफ़ी ज़्यादा है। जिस इस जब ये इस कैटेगरी में आते हैं तो इनको हम डिस्टिंग्विश कर पाते हैं कि ये रामू है और ये श्यामू है। इधर हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल लगने की वजह से हम इनको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते कि कौन सा कौन सा है। तो ऐसा क्यों होता है कि हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल जब ये बहुत छोटे हो गए तो इनको डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहे। हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल कहता है क्या है? हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बोलता है कि हम साइमल्टेनियसली पोजीशन एंड मोमेंटम को मेजर नहीं कर सकते, उनमें कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी रहेगी। We can not measure the position and momentum simultaneously. कहने का मतलब यहाँ पर जो बहुत छोटे पार्टिकल्स हैं रामू श्यामू, तो इनकी पोजीशन और मोमेंटम साइमल्टेनियसली मेजर नहीं की जा सकती।
जब इनकी पोजीशन साइमल्टेनियसली इस कैटेगरी में आने पर नहीं की जा सकती, जब क्वांटम पार्टिकल्स बनते हैं तो हम इनकी वेल डिफाइंड ट्राजेक्टरी नहीं होगी। और यहाँ पर हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल लगेगा नहीं, जब ये काफ़ी बड़े हैं, क्लासिकल पार्टिकल्स हैं, तो हम यहाँ पर इनकी पोजीशन और मोमेंटम साइमल्टेनियसली मेजर कर सकते हैं। तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? उससे फ़र्क पड़ेगा कि यहाँ पर इनकी वेल डिफाइंड ट्राजेक्टरी होगी, वेल डिफाइंड ट्राजेक्टरी होगी। जबकि यहाँ पर have not, Ramu Shyamu have not well defined trajectory. तो रामू श्यामू की यहाँ पर वेल डिफाइंड ट्राजेक्टरी नहीं होगी। ट्राजेक्टरी का मीनिंग क्या है? ट्राजेक्टरी का मीनिंग है, मान लीजिए ये पार्टिकल है कोई सा इनमें से रामू या श्यामू, और ट्राजेक्टरी का मतलब अगर ये मैं यहाँ से थ्रो करता हूँ तो ये, ये जो ट्राजेक्टरी है, इसकी ट्राजेक्टरी मतलब ये जो पाथ है इसको बोल रहे हैं हम ट्राजेक्टरी। यहाँ से यहाँ गया जब मैंने थ्रो किया, तो क्योंकि यहाँ पर हम पाथ तभी बना पाएँगे जब हम इनका की पार्टिकल यहाँ पर है एज it is बता पाए कि इसकी पोजीशन यहाँ पर है और इसका वेलोसिटी कितनी है, मतलब मोमेंटम वहाँ पर कितना है। यहाँ पोजीशन, पोजीशन को मैं डिनोट कर रहा हूँ यहाँ पर एक्स है और इसका मोमेंटम यहाँ डिनोट कर रहा हूँ पी से। तो अगर हर समय है ना, जिस समय ये क्या कर रहा है, फ्लाई कर रहा है, हर पाथ पर हर जगह बता पाएँगे, तभी ये क्या हो पाएगी, वेल डिफाइंड ट्राजेक्टरी हो पाएगी इनकी। तो हम बता सकते हैं कौन सी चीज़ कहाँ पर है। लेकिन वही रामू से हम बहुत छोटे पार्टिकल्स हैं तो इनकी जो ट्राजेक्टरी होगी वो वेल डिफाइंड नहीं होगी। दूसरी बात, इनको लोकेट नहीं कर पाते हैं, हम ऑर्बिटल्स बनाते हैं, क्योंकि यहाँ पे चलता प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिस्टिक फिनोमिना है कि यहाँ इन इसमें रहेगी अनसर्टेनिटी। जहाँ पोजीशन और मोमेंटम यहाँ पर हर पॉइंट पर इनके नहीं बता पाएँगे तो यहाँ पर हम well defined, well defined trajectory नहीं बना पाएँगे। वहाँ पर क्या रहेगी, सर्टेनिटी नहीं होगी कि ये पाथ है, बल्कि क्या रहेगी, अनसर्टेनिटी रहेगी। तो हम वेल डिफाइंड पाथ नहीं होगा ये, यहाँ पर केवल हम प्रोबेबिलिटी बता पाएँगे। ठीक है, इस तरह से कुछ यहाँ से पार्टिकल, और इनको लोकेट भी नहीं कर पाएँगे एज इट इज, खाली क्या कह पाएँगे कितने परसेंट प्रोबेबिलिटी उसके पाए जाने की यहाँ पर। तो यहाँ पर इसके पाथ में अनसर्टेनिटी रहती है। तो अगर जैसे Distinguishable है रामू से हम या Indistinguishable है, Distinguishable मतलब दूसरे पार्टिकल्स है, तो एक साथ दो तीन पार्टिकल्स या एक से ज़्यादा पार्टिकल होंगे, तब क्वेश्चन आता है कि वो Distinguishable है या फिर Indistinguishable है। तो अगर ये एक साथ हैं रामू और श्यामू, <clears throat> देखते हैं यहाँ पर मान लीजिए ये, ये है और ये दूर है, दोनों आकर के एक जगह क्या किए, कोलाइड किए, तो यहाँ पर आकर के एक दूसरे से मिलेंगे, लेकिन हम यहाँ पे तो कंफ्यूजन क्रिएट हो गया क्योंकि सर्टेनिटी इनका एक तो पाथ सर्टेन नहीं है, ट्रांजेक्टरी जब मूव कर रहे हैं तब सर्टेन नहीं है, एक जगह जा कर के मिल गए तो एक दूसरे से ये थोड़े इनके वेव फंक्शन क्या होंगे, ओवरलैप कर जाएँगे यहाँ पर, तो हम सर्टेन नहीं हो पाएँगे यहाँ पर। फर्दर कोलाइड करने के बाद एक इधर गया, ये इधर गया, मान लिया इस पार्टिकल को हमने लेबल कर दिया, मान लिया इसको बोल दिया आर रामू और इसको लेबल कर दिया श्यामू, इसका नाम श्यामू, लेकिन क्योंकि इनके पाथ वेल डिफाइंड नहीं है <clears throat> और पोजीशन भी हमारी वेल डिफाइंड रहती नहीं है, उसमें भी क्या रहती है, अनसर्टेनिटी रहती है, क्योंकि हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल उस पर लगता है। तो कोलाइड करने के बाद इधर रामू है या फिर श्यामू है, इधर श्यामू है या फिर रामू है, तो इसको डिस्टिंग्विश करना डिफिकल्ट है। इसलिए बोल रहे हैं कि हम जो क्वांटम पार्टिकल्स हैं वो कैसे रहते हैं, Indistinguishable रहते हैं। जबकि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्योंकि रामू श्यामू बड़े हो गए ये साइज में, जब ये बड़े हैं यहाँ पे साइज में तो इनको आपस में डिस्टिंग्विश किया जा सकता है। ये रामू है, ये श्यामू है, जब ये कोलाइड करेंगे क्योंकि वेल डिफाइंड पाथ है, इनको प्रॉपरली लोकेट भी किया जा सकता है, कोलाइड करने के बाद भी ट्रैक किया जा सकता है इनको कि ये इधर श्यामू ही गया, हम सर्टेन है यहाँ पर, यहाँ पर सर्टेनिटी रहती नहीं, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल लगने लगता है, तो इनको डिस्टिंग्विश वहाँ पर नहीं किया जा सकता। यहाँ पर देखो हम पार्टिकल्स भले ही रामू श्यामू दोनों ट्विंस हैं, ये दोनों पार्टिकल है रामू श्यामू श्यामू, इनकी मैंने लेवलिंग की है, ये जो मेरा लेफ्ट हैंड में रामू है और इधर जो है श्यामू है, मैं सर्टेन हूँ कि ये यहाँ पर है रामू और ये श्यामू ही है, ये दोनों कोलाइड करेंगे और कोलाइड करने के बाद फिर से गए, तो क्योंकि हम इसको इसके पाथ को ट्रैक कर सकते हैं, हम सर्टेन होंगे कि इधर रामू आया और इधर श्यामू आया। कब? जब ये क्या है, क्लासिकल पार्टिकल्स हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर हम इनकी लेबलिंग कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, इनकी लेबलिंग है ना, can be labelled, can be labelled. Labelled का मतलब यही है, जैसे मैंने लेबलिंग की पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल रामू है, ये वाला पार्टिकल श्यामू है, ये, ये पार्टिकल ए है, ये पार्टिकल बी है, नाम देना उनको, इनकी लेबलिंग की जा सकती है। जबकि इस साइड में we can't label them, can't label them, उनको हम लेबलिंग नहीं कर सकते कौन सा रामू है कौन सा श्यामू है, अगर वो एक साथ रह रहे हैं। कहने का मतलब यहाँ पर ये है, जैसे कि मान लिया एग्जाम्पल हो गया क्वांटम पार्टिकल इलेक्ट्रॉन है, एक ही ऑर्बिटल के अंदर रह रहा है, इसकी अप है, इसकी स्पिन डाउन है, तो हम नहीं कह सकते कि ये वाला जो कौन सा इलेक्ट्रॉन है ये रामू है या फिर ये श्यामू है, कौन सा इलेक्ट्रॉन कौन सा है, मतलब पार्टिकल वन पार्टिकल टू, इस तरह की लेबलिंग हम यहाँ पर नहीं कर पाएँगे, क्योंकि यहाँ पर क्या है, हम सर्टेन नहीं है कौन सा पार्टिकल अप स्पिन रख रहा है, कौन सा पार्टिकल डाउन स्पिन रख रहा है। यहाँ पर हमेशा कंफ्यूजन अनसर्टेनिटी रहेगी, यहाँ पर इनको लेबल नहीं कर सकते, इनके नाम कि ये इलेक्ट्रॉन रामू है, ये वाला इलेक्ट्रॉन श्यामू है, इनकी लेबलिंग नहीं की जा सकती।
क्योंकि हम इनको जान ही नहीं सकते हैं। रीज़न क्या है, इन पर चलते हैं, अगर जो रामू श्यामू बहुत छोटे पार्टिकल मतलब क्वांटम पार्टिकल हो जाते हैं तो इन पर लगता है हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल यहाँ पर लगता है। ठीक है, तो ये एकदम क्लियर है। जब क्लासिकल पार्टिकल्स होते हैं वो Distinguishable हैं, और जब क्वांटम पार्टिकल्स होते हैं वो Indistinguishable हैं, क्योंकि क्वांटम पार्टिकल पर चलता है हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल चलता है। तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल कहता है कि पोजीशन और मोमेंटम को एक साथ मेजर नहीं किया जा सकता, तो उनके वेल डिफाइंड पाथ रहते नहीं हैं और उनको लोकेट भी नहीं किया जा सकता। लेकिन कई जगह क्वांटम पार्टिकल्स जैसे कि हमारे क्लस्टर में एटम की पोजीशन क्या होगी लोकेट कर सकते हैं, उनको नंबरिंग दे सकते हैं, तो वहाँ पर क्योंकि हम उनको लोकेट कर पा रहे हैं तो वो Distinguishable हो गए, एक दूसरे से पहचान सकते हैं, ये रामू है, ये श्यामू है, ये घनश्याम है, तो उनकी लेबलिंग की जा सकती है। जब लेबलिंग की जा सकती है, क्योंकि इधर उधर वो मूव तो कर रहे हैं लेकिन इस तरह से मिक्स मिक्सअप नहीं हो रहे हैं, हम क्या कर पा रहे हैं उनको वहाँ पर लोकेट कर पा रहे हैं, तो पार्टिकल्स वो Distinguishable हो जाते हैं, है ना। तो यहाँ पर मेन इतना ही। इसके आगे देखते हैं Indistinguishable जो क्वांटम पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा टेक्निकल टर्म है नहीं, पार्टिकल हम जानते हैं, पार्टिकल मतलब जिससे सारी चीज़ें मिलकर बनी होती हैं। तो इनको फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। रामू और श्यामू जब क्या है, क्वांटम पार्टिकल्स हैं, तो इनको फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, है ना। किसके बेसिस पे, इनकी स्पिन के बेसिस पर। जो क्वांटम पार्टिकल्स हैं वो क्या करते रहते हैं, स्पिन करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। जैसे कि हम जानते हैं इलेक्ट्रॉन को तो जानते हैं, स्पिन हाफ होती है उसकी, वो क्या करता रहता है, रोटेट करता रहता है, स्पिन है, है ना, उसकी इनहेरेंट प्रॉपर्टी है स्पिन, तो उनके स्पिन नंबर होते हैं। कहने का मतलब रामू और श्यामू जब क्या है क्वांटम पार्टिकल है तब की बात कर रहे हैं हम, इतना टेक्निकल बात नहीं है, बहुत सिंपल बात है ये। तो ये क्या करते रहते हैं, मैं ये कह रहा हूँ ये दोनों डांस करते रहते हैं जब क्वांटम पार्टिकल होते हैं। कहने का मतलब रामू और श्यामू जब बहुत छोटे, बहुत स्मॉल है, तो ये क्या करते रहते हैं, स्पिन करते रहते हैं। तो जो क्वांटम पार्टिकल है उनको फर्दर डिवाइड किया गया है, छोटे वाले पार्टिकल जो है क्वांटम पार्टिकल्स को फर्दर डिवाइड किया गया है किसमें, दो में, फर्मियोन और बोसोन में। इधर लिख देते हैं फर्मियोन, फर्मियोन और बोसोन। जो रामू, रामू श्यामू दोनों बहुत छोटे हैं, तो फर्दर इधर रामू आ गया, उधर श्यामू आ गया। किस बेसिस पर आ गया, उनकी स्पिन किस तरह की है, किस तरह से वो स्पिन नंबर है उनका, है ना, उनके बेसिस पर फर्दर डिवाइड कर दिया उनको। बहुत सिंपल, कितनी तेज़ी से रोटेट कर रहे हैं, उनका स्पिन नंबर क्या है, किस तरह से डांस कर रहे हैं। तो अगर फर्मियोन में कौन से पार्टिकल्स को रखा गया है, जिनका स्पिन क्या होता है, हाफ इंटीजर होता है, जिनका स्पिन क्या है, स्पिन नंबर हाफ इंटीजर है, हाफ इंटीजर।
जैसे कि कितने, कहने का मतलब यहाँ पर हाफ है या फिर कितना है थ्री बाई टू है या फाइव बाई टू हो गया एटसेट्रा। जबकि बोसोन है तो बोसोन रामू श्यामू बोसोन कब कहलाएँगे, जब वो वाले पार्टिकल्स कहलाएँगे जिनका नंबर, स्पिन नंबर क्या होगा, इंटीजर होगा। क्या होगा, इंटीजर होगा, मतलब जीरो हो गया, वन हो गया, टू हो गया। बहुत सिंपल बात है। हमने पहले क्या किया है, पार्टिकल्स को दो में कह दिया कि distinguishable particle, indistinguishable particle. Distinguishable particle क्या कह दिया हमने, क्लासिकल पार्टिकल्स जो है डिस्टिंग्विश किया जा सकता है, भले ही आइडेंटिकल है रामू श्यामू, क्योंकि उनको हम ट्रैक कर सकते हैं, उनका पाथ वेल डिफाइंड है। फिर वह कहाँ क्वांटम पार्टिकल्स की बात है, तो हम कह रहे हैं कि क्वांटम पार्टिकल दो तरह के हैं। हम कह रहे हैं कि अधिकतर पार्टिकल्स क्या करते रहते हैं रामू श्यामू, जब ये क्वांटम पार्टिकल्स हैं तो डांस करते रहते हैं, इनका कुछ ना कुछ स्पिन। तो स्पिन के बेसिस पे हमने इनको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, फर्मियोन और बोसोन। बहुत सिंपल टेक्निकल टर्म है ही नहीं है फर्मियोन और बोसोन। ये फर्मियोन कब कहलाना है, बोसोन कब कहलाना है, इनके स्पिन करने में जब डांस में इनके जब रोटेट कर रहे हैं उसमें डिफरेंस है। जो हाफ इंटीजर है उस तरह के पार्टिकल को फर्मियोन्स कह दिया, जब इंटीजर उनका जो स्पिन नंबर क्या है इंटीजर है तो उनको हमने बोसोन बोल दिया। एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे जानते हैं, हाफ इंटीजर इलेक्ट्रॉन तो जानते हैं एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल इलेक्ट्रॉन हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, प्रोटॉन हो गया, न्यूट्रॉन हो गया, बोसोन में फोटोन है जो लाइट आती है, है ना, तो फोटोन का जो किसमें आता है, बोसोन में आता है। और कुछ टर्म इस तरह से ग्लूऑन है, ग्लूऑन है, तो कुछ एग्जांपल्स आप इसके और लिखो एक्स्ट्रा, ठीक है, गूगल करके। तो बोसोन कहला रहे हैं जब इंटीजर नंबर है। यहाँ पर दूसरा जो है ये हाफ इंटीजर है तो इस पर चलता है पाउली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल चलता है, पाउली को फॉलो करते हैं, पाउली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल चलता है इन पर। मतलब जब इनका इंटीजर हाफ होता है सभी पर, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉन जानते हैं, इलेक्ट्रॉन की फिलिंग हम करते आए हैं टेंथ क्लास से, तो ये फर्मियोन सारे फर्मियोन ही पाउली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं, जबकि यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं। पाउली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर सारे क्वांटम नंबर सेम है लेकिन स्पिन क्वांटम नंबर डिफरेंट होगा, है ना, एटलीस्ट स्पिन क्वांटम नंबर तो कि दो इलेक्ट्रॉन्स का डिफरेंट होगा। तो इस बात का यहाँ पर मतलब ये हो जाता है कि इनकी अलग-अलग स्टेट में फिलिंग की जाएगी, एक स्टेट में दोनों नहीं रह सकते, रामू और श्यामू एक साथ नहीं रह सकते। अगर इनका स्पिन कैसा है, हाफ है, तो इसकी स्टेट अलग होगी, ये अलग जगह रहेगा, ये अलग जगह रहेगा, वीआईपी हो जाएँगे, अलग-अलग सीट पे बैठेंगे, एक साथ इन्हें फिर नहीं रखा जा सकता। इन पे पाउली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल को ये फॉलो करेंगे। जबकि बोसोन है, बोसोन में ऐसा कुछ नहीं है, उनकी फिलिंग एक ही स्टेट में बहुत सारे वर्ष फिलिंग की जा सकती है। तो इसको हम statistical thermodynamics में देखेंगे वहाँ पर। पाउली एक्सक्लूसिव, यहाँ पे एक चीज़ और याद रखो, इनके जो वेव फंक्शन है वो कैसे होते हैं, वो सिमेट्रिक होते हैं।
एसिमेट्रिक होते हैं। उनके वेव फंक्शन कैसे रहते हैं? एसिमेट्रिक रहते हैं। और इसके wave function, total wave function कैसे होते हैं? फिर सिमेट्रिक होते हैं। जो टोटल वेव फंक्शन कैसे रहते हैं? सिमेट्रिक रहते हैं। तो ब्रीफली यहाँ पर फर्मियोन्स और बोसोन जो क्वांटम पार्टिकल्स है दोनों फर्दर डिवाइड किए गए हैं। फर्मियोन उनको बोल रहे हैं, याद रखो एफ से हाफ, एफ से हाफ, जब हाफ इंटीजर पार्टिकल्स हैं तो उनको क्या कहते हैं हम? फर्मियोन्स। एग्जाम्पल्स पाउली एक्सक्लूसिव फॉलो करते हैं। वेव फंक्शन कैसा रहता है? एसिमेट्रिक होता है। वेव फंक्शन कैसा होता है इनका? एसिमेट्रिक होता है। और, अ, जैसे कि यहाँ पर जैसे कि पार्टिकल्स हैं, हम जानते हैं अगर मास नंबर, एटम्स का मास नंबर इवन होता है तो बोसोन कहलाते हैं, है ना। हीलियम, ये एनएमआर से भी जानते हैं हम। स्पिन हाफ होगी कि इंटीजर होगी, हम कहते हैं कि मास नंबर इवन है, तो जिनका मास नंबर इवन है वो किसमें आएंगे? बोसोन में आएंगे। और जिनका मास नंबर क्या है, ओड है, तो वो फर्मियोन्स कहलाएंगे। और इनमें दोनों में डिफरेंस हो जाएगा। पार्टिकल, पार्टिकल्स से चीज़ें मिलके बनी है, तो इनकी फीलिंग की बात आती है, जैसे इलेक्ट्रॉन की फीलिंग की बात आती है, ऐसे इन चीज़ों की फीलिंग बात करेंगे तो इन पे अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन के लाभ नहीं, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होंगे एनर्जी लेवल्स में। तो फर्मियोन्स पे स्टैटिक्स चलती है, फर्मी स्टैटिक है ना, डिस्ट्रीब्यूशन ला चलेगा यहाँ पर। बोसोन पे चलेगा, अ, बोसोन स्टैटिक, अ, डिस्ट्रीब्यूशन ला चलेगा। तो यहाँ पर उसको हम आगे देखेंगे, statistical thermodynamics में यहाँ पर देखेंगे, वहाँ पर ये टर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, तो इनको फिलहाल इतना ध्यान रखना है। Thank you.